हे यू आल, वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल, फूट फुल अ फ्लेवर्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुती क्रिस्पी स्नेक रेसिपी सो चलिए उसे बनाना स्टार्ट करते हैं वेज मियो रोल्स बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो उबले हुए आलू लिये हैं इसे मैं अच्छे से कर्दुगस कर लूँगी इसके बाद मैंने लिए बारीक कटिवी शिमला मिर्च, एक प्यास बारीक कटिवी आधी टी स्पून नमक, एक चमच चिली फ्लेक्स, थोड़ी सी काली मिर्च और तीन टेबल स्पून मियो नीज अब हम ये सारी फिलिंग को अच्छे से मिक्स करेंगे ये देखें फिलिंग बनके रेडी हो चुकी है अब हम इसमें थोड़ा सा ओरिगानो डाल देंगे अब हमें ब्रेड लेनी है और इसकी साइट्स को रिमूफ कर देना है तो यहामें ब्रेड की साइट्स को कटर की मदद से कट कर दोंगी ये देखें चारो साइट्स ब्रेड की मैंने हटा दियें अब हम इसको बेलन की मदद से थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे ब्रेट बहुत ही सॉफ्ट होती है तो ये इसली फ्लैट हो जाएगी अब मैंने ये पानी लिया है और इसको दोनों साइट्स पे लगा दिया है अब हम एक चमज टोमेटो कैचप लेंगे और इसे बीच में स्प्रेट कर देंगे अब जो हमने फिलिंग बनाई थी उसे में सेंटर में थोड़ा सा एक चमज फिलिंग लेके लगा दूँगे अच्छे से अब मैं ब्रेट का हलके हलके रोल बनाऊंगी यह देखिए कितना इजली पानी की वज़े से अच्छे से सिक्क्योर हो चुका है ऐसे ही मैंने सारे रोल्स बनाके रेडी कर लिये हैं अब हमें लेना है एक चमज रूम टेंपरेचर का बटर इसमें मैं एक चमज कोकिंग ओईल लोंगी और हम एक चमज ओरिगानो डालेंगे अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे यह मेरा ओरिगानो बटर बनके रेडी हो जाएगा यह देखें बटर रेडी हो चुका है अब एक ब्रेश की मदद से मैं अपने सारे रोल्स में यह लगा लोंगी इससे क्या होगा यह बाहर ब्रेट पे अच्छा सा क्रस्ट आएगा और फ्लेवर भी हमाई ब्रेट को मिल जाएगा यह देखें सारी रोल्स पे मैंने अच्छ से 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 लेंगे मीडियम फ्लेम पे लगभग दो मिनिट में हमारे रोल एक साइट से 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 जाएगा यह देखें सारे रोल्स को मैंने प्लेस कर लिया है अब दो मिनिट बाद मैं इसको अच्छे से फ्लिप कर दूँग यह देखें रोल हमारा सिक के बिलकुल रेडी हो चुक और तयार है हमारा क्रिस्पी स्नेक वेज मियो रोल्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा